Hello everyone, welcome to Genique JE AE Study. Guys, यहाँ आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देना है जो कि आपके current affair point of view से इंपॉर्टेंट है। UNESCO के बारे में आप सब लोग जानते हैं कि जिस तरीके से यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी, उसके साथ ही साथ UNESCO की भी स्थापना 1945 में कर दी गई थी, जिसका हेडक्वार्टर आप सबको पता होगा फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। और UNESCO जो है थ्रू आउट द वर्ल्ड वो जो भी एजुकेशनल, साइंटिफिक और कल्चरल साइट्स होते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, उन सबको हेरिटेज लिस्ट में शामिल करती है। ये काम है आपका UNESCO का। और यहां पे अगर आप इसी चीज के लिए अगर देख रहे होंगे तो यहां आपको थंबनेल में लिखा दिख रहा होगा, UNESCO ने दिया हैती को तोहफा। और ये तोहफा क्या है, सिंपली समझना गाइस, ये हैती के लिए तोहफा सबसे इंपॉर्टेंट है। यहां आपको एक डिश नजर आ रही होगी, यहां एक डिश नजर आ रही होगी, इसको बोला जाता है जोमो सूप, ठीक है, जोमो सूप बोला जाता है। ये हैती के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है और इसको UNESCO के UNESCO के लिस्ट में, हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है UNESCO के द्वारा। हैती का इस सूप को बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उससे पहले हम आपको थोड़ा छोटा सा इंफॉर्मेशन देना चाहेंगे, ये हैती है क्या एक्चुअली। हैती जो है एक आपका कंट्री है। कंट्री इसके बारे में अगर हम बात करें तो कैपिटल है इसका पोर्ट ऑफ प्रिंस में, और साथ ही साथ इसकी जो करेंसी है, करेंसी की बात करें तो इसकी करेंसी बन जाती है आपकी हैतियन गॉर्डे, हैतियन गॉर्डे इसकी करेंसी है, हैतियन गॉर्डे इसकी करेंसी है। साथ ही साथ यहाँ की पॉपुलेशन है अप्रोक्स टू करोड़ के आसपास। और लिटरेसी रेट की अगर हम बात करें, लिटरेसी रेट की बात करें तो टोटल लिटरेसी रेट यहाँ पे 61% के आसपास है। और इसमें यह देखा गया है इस कंट्री में एजुकेशनल रिसोर्सेज सप्लाईज की और साथ ही साथ वेल ट्रेंड टीचर की बहुत कमी है, इसलिए यहाँ की लिटरेसी रेट में गिरावट देखने को मिलती है। नॉर्मली अगर ये कहा जाए तो हैती की सिचुएशंस अभी भी पूरा जैसे जिस तरीके से वर्ल्ड डेवलप हो रहा है उस पैमाने पे नहीं है। यहाँ का मेनली जो मार्केट है वो है आयरन मार्केट का, यानी लोह बाजार का व्यापारी जो है वहां पे लोहे का बाजार वहां पे लगता है, लोहे से रिलेटेड हर एक चीज करते हैं हैती में। हैती की अगर हम आपको बात करें तो आपको पॉपुलेशन, आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है, पॉपुलेशन के साथ साथ वहां के कल्चर के बारे में, वहां कैपिटल करेंसी के बारे में। और अगर हम फ्लैग की बात करें, हैती के फ्लैग के बारे में, तो आपको यहां पे बैकग्राउंड में हैती का फ्लैग दिख रहा होगा। यहां पे क्या है कि coat, coat on hands, on hands in white box, ये इसकी पहचान है हैती का, व्हाइट बॉक्स। यहां के लोग।
यहाँ के लोग थोड़े से शौकीन भी होते हैं, इनको सूप वगैरह पीने का बहुत ज्यादा शौक होता है। तो चलिए हम आपको लेकर के चलते हैं कि एक्चुअली हुआ क्या है, उसके हाइलाइट्स के बारे में देखेंगे। इस न्यूज के रिगार्डिंग, इस इंफॉर्मेशन के रिगार्डिंग हम हाइलाइट्स पे चलते हैं। ओके, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा होगा एक पॉइंट, देखिएगा, Haitian soup, Haitian soup for Haitian soup for Indian independence. एक चीज दिख रहा है यहाँ पे, widely considered as a symbol of Indian, symbol of Indian independence. Haiti में यहां से कुछ लोगों को ले जा करके, जो कि ब्रिटिश कॉलोनी थी, फ्रेंच कॉलोनी थी, डिफैक्टो कंपनी थी, वहां पे कॉलोनीज में ले जाकर के लोगों को रखा जाता था जब फ्रांसीसी भारत में आए थे। तो अब इसी के समय में अगर हम बात करें तो जोमो सूप, यही वो सूप है जिसको है UNESCO ने हेरिटेज साइट के रूप में, UNESCO ने हेरिटेज साइट के रूप में इंक्लूड किया है। और यहाँ के जो सबसे ज्यादा सेलिब्रिटीज लोग होते हैं इसको बड़े ही बड़े ही इंटरेस्ट के साथ, बड़े ही फेवरिज्म के साथ ह्यूमन राइट्स के प्रतीक के रूप में इसको यूज करते हैं। ओके, ये स्वतंत्रता के नायकों की बहुत बड़ी पहचान के रूप में जानी जाती है। यहाँ के लोग अपना जो स्वतंत्रता की बात अगर कही जाती है, अपने इंडिपेंडेंस को सूप पी करके मनाते हैं। अब अगर आप यहाँ पे देख रहे होगे तो आपको पता चल जाना चाहिए कि यहाँ के लोग इस तरीके के शौकीन हैं कि यहाँ पे सूप पी करके आजादी का जश्न मनाया जाता है। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे देखोगे तो पारंपरिक रूप से अगर देखा जाए तो दासता की मुक्ति से बाहर आने के लिए, दासता की मुक्ति से बाहर आने के लिए नए साल के दिन ये लोग इसको परोसते हैं। और ये लोग ये सोचते हैं, ये सोचते हैं कि इससे ऐसा करने से इस जोमो सूप के द्वारा हमारे इंडिपेंडेंसी जनरेट होती, इंडिपेंडेंसी जाहिर होती है, मतलब हम अपने इंडिपेंडेंस को रिप्रेजेंट कर पाते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट चीजें आपको कुछ हाइलाइट्स के साथ साथ आपको कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको बता देंगे कि प्रोटेक्टेड स्टेटस क्यों प्रोवाइड, प्रोवाइड किया गया यहाँ पे। तो कल के दिन ही UNESCO के द्वारा प्रोटेक्टेड स्टेटस प्रोवाइड किया गया है, जिसका मतलब है कि अमूर्त सांस्कृतिक विरासत समिति ने UNESCO का इसको अगर हम बात करें तो हैती के इस सूप को शामिल किया है। और हैती के इस सूप के बारे में मैंने आपको बता दिया कि लोगों के बीच क्यों इतना फेमस है। साथ ही साथ पर्पस क्या था इसका इंटेंजिबल लिस्ट में शामिल करने की बात अगर हम करें, आईएचसी की अगर हम बात करें, आईएचसी आईसीएच में शामिल करने की अगर हम बात करें, इंटेंजिबल लिस्ट में शामिल करने की अगर हम बात करें, तो इसमें क्या होता है, किसी भी संस्कृति को जब देखते हैं लोग, वहां की गरीबी, वहां की चीजों को चेंजेस पॉसिबल नहीं हो पा रही है, वहां डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, तो वहां के वहां की अगर हम बात करें तो वहां के जितने भी कल्चर होते हैं, कल्चर को प्रिजर्व करने के पर्पस से ये सारी चीजें करी जाती है। परंपराओं को, वहां के रीति रिवाजों को सुधारने के लिए, रीति रिवाजों को प्रिजर्व करने के रिगार्डिंग ये सारी चीजें की जाती है। अब जमो सूप के बारे में अगर आप समझेंगे तो जमो सूप कुछ नहीं है, ये एक मसालेदार सूप है, ठीक है। आप चाहो तो जमो सूप बनाने की कोशिश करना, ट्राई कर सकते हो, बेशक कर सकते हो। और नॉर्मली इसको विंटर सीजन में यूज करते हैं और ये पंपकिन से बनता है। अब हमारे यहाँ पंपकिन से बनने वाली चीजें क्या होती है, हमारे यहाँ सांभर में पंपकिन डाला जाता है, लेकिन यहाँ पे हैती के जो लोग हैं वो जोमो सूप में पंपकिन यानी कि कद्दू इस्तेमाल करते हैं और उसी के द्वारा मसाले डाल करके इसमें बनाए जाते हैं। अब इंटेंजिबल कल्चर की अगर हम बात करें, हेरिटेज की अगर हम बात करें, तो सिमिलरली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे स्किल की, नॉलेज की, इन सारी चीजों का रिप्रेजेंटेशन किया जाता है। रिप्रेजेंटेशन के साथ साथ उसको प्रिजर्व किया जाता है, कस्टमाइज किया जाता है UNESCO के द्वारा कि कैसे इस चीज को हम विश्व के धरोहर स्थलों में शामिल करते हुए विश्व के इसके बारे में बताएं। होप सो, होप सो आज का आपको ये चीजें समझ में आ गई होगी कि UNESCO ने हैती सूप को क्यों शामिल किया, क्या पर्पस था, हैती की कैपिटल सिटी क्या है, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो आपको पूछा जा सकता है कि 2021 में इंटेंजिबल लिस्ट में शामिल UNESCO द्वारा किसे किया गया, तो हैती सूप का नाम आप याद रखना। सूप का नाम है जोमो, बनाने का तरीका है उसमें मसालेदार कद्दू के साथ, और साथ ही साथ इसमें अपना जो है हैती के लोग बड़े शौक से इसको खाते हैं, अपनी स्वतंत्रता को रिप्रेजेंट करने के लिए, अपनी आजादी को दिखाने के लिए इसमें इसको यूज करते हैं, कंज्यूम करते हैं। साथ ही साथ मैंने आपको हैती से रिलेटेड आपको दो तीन चीजें बता दी है, जिसमें इसके कैपिटल, इसके फ्लैग का नेम, फ्लैग का डिजाइन, उसके साथ साथ इसका करेंसी, इसका पॉपुलेशन, लिटरेसी रेट, और ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। हाँ, अगर यहाँ पे लिटरेसी रेट में जैसे मैंने कि आपको बताया कि 61% का लिटरेसी है, तो ध्यान दीजिएगा अगर महिलाओं पुरुषों में अगर आपको डिवाइड कर दिया जाए तो वहां पे पुरुषों में, मेल्स में अगर हम बात करें तो 64.3% के आसपास लिटरेसी रेट है, और फीमेल्स की अगर हम बात करें तो 57.23 के आसपास का लिटरेसी रेट है। तो गाइस ये था आज का इंटेंजिबल लिस्ट में हैती के जोमो सूप को शामिल करने की रिगार्डिंग एक इंफॉर्मेशन। होप सो आपको ये ज्यादा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you so much.